नमस्कार दोस्तों आज हम बनाएंगे वैशनों खाना जो की बीना लसन प्याज के आलू की सबजी होगी ये चार-पांच बड़े आलू हमने लिए हैं एक चमच धनिया पाउडर है सूठी दो-तिन लाल मिर्चे हैं और हेंग है एक पिंच गरम मसाला है एक छोटी चमच स्वादा नुसार नमक है हल्दी पाउडर मिर्च पाउडर और जीरा है एक टेबल स्पून और देसी गी है त दो चमच और एक चमच गहूंका आट है हरा धनिया और दो चमच ओईल है कि सबसे पहले हमने दोस्तों कढ़ाई गैस पर रखी और यह कढ़ाई मेरी 20 साल पुरानी है दोस्तों अब कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है और तेल बहुत ही कम मात्रा में डालना है एक या ड जीरा डाला जीरा तड़क रहा है अब हमारा गैस को कम कर दिया उसमें मैंने टमाटर हरी मिर्च और अध्रक का मैंने पेस्ट बना कर रखा था वह पेस्ट मैंने डाल दिया है तेल के अंदर जिसमें जीरा तड़काया था उसके अंदर मैंने यह पेस्ट डाल दिया है टमा अब इसमें मैंने थोड़ी सी हींग डाली है और यह नमक डाल दिया हुआ हुआ हम इसको अच्छे से सब मिक्स करेंगे अब मैंने अब हल्दी पाउडर डाल दिया हरी मिर्च डाली हुई है बीच में इसलिए लाल मिर्च हम कम ही यूज करेंगे वरना ज़्यादा हो जाएगी अगर आप ज्यादा खाते हो तो ज्यादा डालीएगा अब यह मैंने धनिया पाउडर डाल दिया अब हम अच्छे से और भूनेंगे इसको इसका सारा पानी सुखाएंगे दोस्तों आलू की सब्जी तो सबको बहुत ही पसंद है और यह बनी भी बहुत अच्छी है आप देखिए और आप भी इसको खाए बिना रहा नहीं पाऊगे अब इसके अंदर हमने एक चमच तब तक मसाला भून रहा है उसके अंदर 2-3 चमच पानी डालकि इसको अच्छा सा घोल तयार करना है इसके अंदर कोई लंस न रहने पाए और साथ के साथ हमने मसाला भी बूनते जाना है और करीब-करीब हमारा मसाला भूनने को तयार हो चुका है कुप्लिट होने वाला है अब हम इसमें अलू डा काटना नहीं है चूरी से तो हाथ से ही मैश कर देने उसको एकदम नहीं बारिक करना है नहीं एकदम मोटे टुपड़े हो ठीक हो ऐसे सब्जी खाने का बड़ा मज़ा आता है कि सारा गुस्सा जो आपके अंदर है ना वो सारा इस आलू को निचोडने में लगा दो आप खुब दबा दबा के आलू इसको फोड़ देने अब हम इन आलू ओं को मसाले के अंदर भूनेंगे अच्छे से अब मैंने जो ग्राइंडर में टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था उसके अंदर थोड़ा सा पानी डालके वह भी इसके अंदर डाल दिया और अच्छे से यह टमाटर बुन रहे हैं हमारे और अब हम इसमें डेड़ से दो ग्लास पानी डालेंगे अगर चावल के साथ आपने खानी है तो पानी ज्यादा भी डाल सकते हो आप वैसे तो आलू की सब्जी पूरी के साथ बहुत अच्छी लगती आलू पूरी बहुत अब हम इसमें उबाला आ चुका है अलू में तो अब हम इसमें जो हमने मिश्रन ये घोल तयार किया था यहों के आटे का वह इसमें हम डाल देंगे ताकि जो हमारी ग्रेवी ये थोड़ी काड़ी हो जाए और इसका स्वात भी बहुत अच्छा आता है दोस्तों दोस्तों आप ट्राइज जरूर कीजिएगा अपनी फैमली को खिलाईएगा बच्चों को खिलाईएगा आपको जरूर पसंद आएगी और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में शेर जरूर कीजिएगा अब हम दूसरी तरफ एक छोटी सी खिलोने जैसी कड़ाई जिसको फ्राइब पैन कहते हैं तड़का पैन भी कहते हैं वो रख दीए हमने दूसरे चूले पर अब उसमें हमने दो चम्मत देशी घी डाल दिया गाया का शुद्ध देशी घी है अब हम इसमें थोड़े से दाने साबत धनिय के डालेंगे यह गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको धनिय को भुनेंगे इसमें धनिय का टेस्ट बहुत अच्छा आता है दोस्तों तड़के में आलूगी सबजी करीब करीब हमारी तयार हो जुकिया और वहां पर हमारा तड़का भी तयार होने वाला है अब हम इसमें दो से तीन लाल मिर्ज साबत डालेंगे अब गैस की आच लोग धीमी कर देंगे ताकि यह जलने न पाए और घर में सबको खासी न चूप जाए अब हम इस पर सबजी के उपर यह डालेंगे और सारा मिक्स कर देंगे इसको सब्जी हमारी तयार हो जुकिये विल्कुल खाने के लिए रेडी है और इस पर अब हम हरा दनिया जो बारिक काटकर रखावा था उससे गार्मिश करेंगे तो हमारी आलुकी सब्जी तयार हो गई है दोस्तों तो आप भी खाईए और सबको खिलाईए तो हमारी खाईए